अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स, और बात हो रही है फाइनेंसिंग की कि अगर आपने अपना बिज़नेस इस्टेब्लिश करना है तो आपको कितने मल्टीपल सोर्सेज से फाइनेंसेस मिल सकते हैं। अभी तक हम बात कर चुके हैं कि आप अपनी पर्सनल फाइनेंसिंग के लिए जा सकते हैं या डेट और इक्विटी के लिए जा सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ अदर सोर्सेज भी हैं जिनको हम नाम देते हैं क्रिएटिव सोर्सेज का, जिससे आप पैसे ले सकते हैं अपने बिज़नेस का आगाज़ करने के लिए। अगेन तौसीफ़ ही हैं हमारे साथ, तौसीफ़ से ही चल के पूछते हैं कि हमारे पास अपनी पर्सनल या डेट इक्विटी के अलावा और कौन से मल्टीपल सोर्सेज हैं जिससे अपने बिज़नेस के लिए ख़ास तौर पे एक नया बिज़नेस शुरू करने के लिए हम फाइनेंसेस अरेंज कर सकते हैं। जी तौसीफ़ बताइएगा।
जी, क्रिएटिव सोर्सेज में आ, कुछ ऐसे हमारे पास सोर्सेज हैं जिनको हम स्पेसिफ़िकली अपनी पर्सनल फंडिंग या डेट इक्विटी में कैटेगराइज नहीं कर सकते, जिसमें सबसे पहले लीजिंग है।
अच्छा, ठीक हो गया।
लीजिंग में ये है कि आप एक right to use a certain property आप ले लेते हैं फॉर सर्टन पेमेंट्स।
ठीक, ठीक,
अब एक आप पूरी उसकी कीमत भी नहीं दे रहे, तो ये कॉस्ट इफेक्टिव भी हो गया।
ठीक, ठीक
ठीक है कि आप उसको लीज आउट कर रहे हैं और आप सिंपली उसको एक सर्टन टाइम पीरियड के लिए कुछ पेमेंट उसकी आप दे रहे हैं।
हम्म,
इसकी मिसाल यूँ समझ लीजिए कि अगर आपको अपने बिज़नेस में कुछ नंबर ऑफ़ कंप्यूटर्स रिक्वायर हैं, पीसीज, तो बजाय इसके कि आप नए ख़रीदें, आप किसी पीसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से एक लीज़ एग्रीमेंट साइन कर लें कि हमें आपके इतने सिस्टम्स चाहिए जो हमने इतनी मुद्दत के लिए, से टू इयर्स थ्री इयर्स हमने उनको यूज़ करना है।
ठीक हो गया। ठीक, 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 अच्छा, ठीक हो गया। हम्म,
उस पे उस पे कुछ टर्म्स डिसाइड होंगी, आपको एक सर्टन पेमेंट्स करनी पड़ेंगी, ठीक है, रेगुलर भी हो सकती हैं।
ठीक हो गया। ठीक, हम्म,
अब जब वो दो साल या तीन साल पूरे हो जाएंगे, उसके बाद ऑप्शन ये होगा कि या तो आप उनका इस्तेमाल, डिपेंड करता है ना उस वक़्त क्या सिचुएशन,
ठीक। टर्म्स एंड कंडीशंस भी ख़ास तौर पे आपके और कंपनी के दरमियान में क्या तय हुई हैं।
और फिर ये भी कि उस वक़्त आपके बिज़नेस का क्या सिचुएशन, if is it is going good, अब आपके पास इतने पैसे आ गए हैं कि आप उनको फेयर मार्केट पे ख़रीद लें, फेयर मार्केट वैल्यू पे आप उसको ख़रीद लें, या अगर इतने पैसे नहीं हैं तो आप अपना लीज़ को ही रीन्यू करवा लें, ठीक है, या फिर अगर आप कुछ क्लोजर की तरफ जा रहे हैं या आप अपना बिज़नेस बंद करना चाह रहे हैं तो आपका वो ख़त्म हो जाएगा, एग्रीमेंट ही ख़त्म, ठीक है ना।
ठीक हो गया। हम्म, ठीक हो गया। ठीक, ठीक हो गया। ठीक हो गया। ठीक हो गया।
तो ये एक लीज़ का एक ऑप्शन मौजूद है।
ठीक,
इसके अलावा कुछ लोकल और global you know small business innovation research grants भी होती हैं जो आपको लोकली भी मिल रही होती हैं अपने स्टार्टअप को लॉन्च करने के लिए।
ठीक। इसका हम देख रहे हैं कि रुझान काफ़ी बढ़ रहा है, ये हम चीज़ देख रहे हैं।
जी।
ख़ास तौर पे हमारे पास जितने इस वक्त बहुत सी सक्सेस स्टोरीज़ आ रही होती हैं कि पाकिस्तान के।
जितने भी यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं उनकी बहुत इनोवेटिव प्रोडक्ट्स हैं और वो उनको इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे लेके जाके कम्पीट भी कर रहे हैं, विन भी कर रहे हैं, ग्रांट्स भी ले रहे हैं।
जी बिल्कुल
सो I guess कि ये वाला ट्रेंड बहुत अच्छा है।
जी, इसको बिल्कुल ये कंपटीशन स्टाइल में इसको लॉन्च किया जा रहा है कि वो आइडियाज़ जो हैं वो डिमांड करते हैं, फिर उनका एक कंपटीशन होता है और फिर जो विन करता है, जिसका आइडिया उन्हें ज़्यादा वायबल लगता है, ज़्यादा इनोवेटिव लगता है, उसको फिर वो जो भी उनकी एक अमाउंट डिसाइडेड होती है वो उसको ग्रांट की शक्ल में वो देते हैं।
ठीक ठीक, हम्म, मिल जाती है। और अगर आपके साथ ऐड करूं, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर भी ये ट्रेंड अब आ रहा है कि पाकिस्तान के जितने भी सोशल इश्यूज़ हैं उनको रिज़ॉल्व करने के लिए अगर किसी के पास कोई बहुत अच्छा इनोवेटिव आइडिया है तो वो लेकर आ रहा है, और अगर वो आइडिया विन कर जाता है तो मेरे ख्याल से उसको ग्रांट्स मिल रही हैं प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए।
हम्म, जी बिल्कुल
इट्स, इट, ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म I guess खुल गया यंग एंटरप्रेन्योर्स के लिए।
जी।
और क्या है हमारे पास?
और इसके अलावा गवर्नमेंट अपने अपने टेन्योर में डिफरेंट जो आती हैं गवर्नमेंट्स, वो कुछ ना कुछ ऐसा लॉन्च करती हैं जिससे जो एस एम ईज़ हैं या जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं उन्हें कुछ सहूलत मिल सके।
ठीक ठीक,
उसमें वो ग्रांट्स या किसी भी शक्ल में वो जो सीड मनी वो हासिल कर सकें और अपना जो छोटा मोटा सेटअप है वो लगाना चाहते हैं वो लगा सकें।
सीड मनी की सूरत में हम्म लगा सकें।
So this can be another source के गवर्नमेंट की तरफ से उन्हें ग्रांट्स मिल रही हैं।
ठीक हो गया। और I guess पिछले दस सालों के अंदर अंदर हमने ये देखा है कि आने वाली जितनी भी गवर्नमेंट्स हैं उनका अब एस एम ईज़ की तरफ फोकस बढ़ गया है, और शायद उसकी वजह भी यही है कि हम अगर देखें पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे को तो एस एम ई सेक्टर हमारा बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है।
जी बिल्कुल। जी।
सो I guess कि this is the right time कि एस एम ई सेक्टर को गवर्नमेंट की तरफ से स्पेशल सपोर्ट ख़ास तौर पे ऑब्वियसली, लेकिन ना किसी भी वेंचर को शुरू करने के लिए सीड मनी ही रिक्वायर्ड होता है।
रिक्वायर्ड होती है।
सो, अगर आसान किस्तों पे, बेहतरीन किस्तों पे गवर्नमेंट की तरफ से ही कर्ज़े मिल जाएं छोटा कारोबार शुरू करने के लिए, तो इससे बेहतरीन चीज़ और कोई भी नहीं हो सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल। उनकी जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं वो इतनी हार्ड एंड फास्ट नहीं होती। और अगर आप देखें पिछली एक दो हुकूमतों में उन्होंने कोई ना कोई इस तरह का प्रोग्राम लॉन्च किया ही है जिससे जो है ये इनको सपोर्ट मिल सके।
ऑब्वियसली ज़रूर लॉन्च किया है। ठीक हो गया।
उसके बाद एक जो आखिरी इसमें क्रिएटिव सोर्सेज में हम देखते हैं वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है।
अच्छा।
स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में ये होता है कि इसको let's try to understand it with the help of an example कि मिसाल के तौर पर आप एक ड्रग पे काम कर रहे हैं, कोई मेडिसिन आप ऐसी बना रहे हैं जिसकी क्लिनिकल टेस्टिंग के लिए आपके पास इतने पैसे नहीं हैं
ठीक, हम्म कि आप एक पूरा लैब का एक एक सेटअप लगा सकें,
लैब का एक सेटअप लगा सकें, क्योंकि ये it it requires lots of money. तो फिर आप किसी ऐसी you know एक एस्टेब्लिश्ड ड्रग कंपनी के साथ आप स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप कर लेते हैं और उसमें फिर अगेन कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, दोनों तरफ हो सकता, ज़ाहिर है उनका भी कुछ स्टेक होगा तो वो आपकी
Lots of money. ठीक हो गया। ऑब्वियसली कुछ पेटेंट्स के इश्यूज आ सकते हैं और बहुत से इश्यूज आ सकते हैं।
बिल्कुल उसमें फिर दोनों चीज़ें होती कि या तो वो जब लाइसेंसिंग होगी उसमें कितना शेयर बनाने वाले का होगा, कंपनी का होगा, वो दोनों सूरतें हो सकती हैं, ज़्यादा उनका हो कंपनी का, कम इधर हो, लेकिन वो जो सारा एक प्रोसीजर है उसको लाइसेंस करवाने का, उसको मार्केट में लाने का, उसको ब्रांड करने का, वो फिर कंपनी की ज़िम्मेदारी हो जाती है।
ठीक। और कितना शेयर कंपनी का होगा। ठीक हो गया। ठीक। ठीक हो गया।
ठीक है, तो that's why आप एक स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप में आके अपने जो है आइडिया को आगे बढ़ाते हैं।
ठीक हो गया।
और इसमें स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप के अंदर ही एक और चीज़ ये भी हो सकती है कि और ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने के लिए भी आप कर सकते हैं, कॉस्ट रिडक्शन, ठीक है, कोई एक्सेस करना है आपने किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट को जो आपकी एक्सेस नहीं है, लेकिन किसी स्पेसिफिक पर्सन या कंपनी की मदद से आप वो चीज़ एक्सेस कर सकते हैं, सप्लाईज मंगवा सकते हैं, तो उस सूरत में भी आप जो एक सोर्स अडॉप्ट करते हैं वो ये हो सकता है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप।
हम्म ठीक ठीक। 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 या वो सप्लाईज मंगवा सकते हैं या ठीक हो गया। ठीक। ठीक हो गया। अच्छा तो अब हम इस पॉइंट पर आ गए हैं कि हम ये कहते हैं कि अगर आपने अपना नया बिज़नेस इस्टेब्लिश करना है ख़ास तौर पे, या चले अगर हम यूँ कहते हैं कि इस्टेब्लिश हो गया, अब थोड़ा सा ग्रो करना है आपने, तो आपके पास या तो ऑप्शन है कि आप अपने पर्सनल फंड्स को इस्तेमाल कर लें, या आपके पास ऑप्शन है कि आप डेट और इक्विटी के पास चले जाएं, या फिर आपके पास ये ऑप्शन है कि आप अदर सोर्सेज जिसमें आपने बताया लीजिंग है, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हैं, या गवर्नमेंट ग्रांट्स हैं, या ग्लोबल और लोकल कॉम्पिटिशन्स हैं, उसकी तरफ चले जाते हैं।
जी
ये तमाम बातें हो गई कि हम फाइनेंसेस किस तरह से मैनेज करते हैं। अच्छा, बड़ी क्रिटिकल बात यह है कि आ, हम ये किस तरह डिसाइड कर सकते हैं, या आप यूँ समझ लें कि हम आपसे गाइडलाइन पूछ रहे हैं कि किस तरह का वेंचर किस तरह की फाइनेंसिंग को ज़्यादा सूट करता है।
जी बिल्कुल, ये अहम सवाल है ये भी, लेकिन इसमें इसको बताने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, जैसे वो कहते हैं ना डिस्क्लेमर, ये है कि गारंटी कोई नहीं है
अच्छा, ठीक, अच्छा, सक्सेस इज़ नॉट गारंटेड.
जी, कि अगर ये आप कहें कि ये एक सोर्स पे अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे गारंटेड सक्सेस है, तो ऐसा नहीं है, ठीक है, उसके लिए बाकी फैक्टर्स हैं।
ठीक हो गया, ठीक। Risk is there, risk is there, ठीक है,
yes, लेकिन यस आपने ठीक कहा कि कुछ क्राइटेरिया ऐसा हो सकते हैं कि उनको देख के डिसाइड किया जा सके कि कौन सी टाइप ऑफ फंडिंग जो है वो सूट करेगी उस बिज़नेस को।
ठीक, अच्छा, ठीक,
So let's look at the screen. यहाँ हमने एक टेबल जो है वो प्रेजेंट किया है।
ठीक, ठीक,
इसमें हम देखते हैं कि अगर एक बिज़नेस है जिसका हाई रिस्क है और अनसर्टन रिटर्न है, उसमें फिर उसके वीक कैश फ्लोज भी हैं, ठीक है।
अच्छा,
तो ये अगर इस तरह के करेक्टरिस्टिक्स आ रहे हैं नज़र आपको, उसमें अभी कोई अनप्रूवन मैनेजमेंट है, तो इसमें जो प्रेफरेबल, जो अप्रोप्रिएट सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग है वो यही होगा कि आप पर्सनल फंड्स पे जाएं, ठीक है।
ठीक,
उसमें वही तीन ऑप्शन आपके पास मौजूद हैं, आप अपने पैसे लगा लें या फ्रेंड्स एंड फैमिली और बूटस्ट्रैपिंग कर लें, ठीक है।
बूटस्ट्रैपिंग, ठीक हो गया,
दूसरी चीज़ ये है कि अगर बिज़नेस में लो रिस्क है लेकिन कुछ हद तक प्रिडिक्टेबल रिटर्न नज़र आ रहा है और फिर इसमें कैश फ्लो भी स्ट्रॉन्ग आपको लग रहे हैं, तो इसमें फिर आप डेट फाइनेंसिंग की तरफ भी जा सकते हैं।
ठीक हो गया,
लेकिन आप ज़रा गौर कीजिए, इसमें एक ऑडिटेड फाइनेंशियल्स का पॉइंट आपको नज़र आ रहा
ठीक हो गया। यानी अगर आपने डेट फाइनेंसिंग की तरफ जाना है तो अपने फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स का ऑडिट रखना पड़ेगा आपको।
है। जी, ऑडिटेड फाइनेंशियल्स आपके इसलिए भी ज़रूरी हैं कि आप जी जो जिस कम जिस बैंक ने या जिस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने आपको लोन देना है, they would like to see your financial statements, ठीक है।
डिमांड भी हो सकती है ऑब्वियसली, जिससे आपने, ठीक, ठीक, ठीक हो गया,
और एक जो थर्ड है वो ये है कि अगर business is offering a high return, उसमें आइडिया भी यूनिक है, ग्रोथ भी हाई है, निश मार्केट है, तो उसमें मैनेजमेंट भी प्रॉपर है, तो फिर आप जो है वो इक्विटी फाइनेंसिंग की तरफ जा सकते हैं।
ठीक हो गया, ठीक,
उसमें आप फिर जो सोर्सेज हमने डिस्कस किए, जो भी इक्विटी फाइनेंसिंग के हवाले से, you can look for that, ठीक है।
ठीक, ठीक हो गया। और गवर्नमेंट ग्रांट्स या जो कंपटीशन हमने देखे हैं वो ज़्यादातर न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट की तरफ चले जाते हैं और या सोशल इनोवेशन की तरफ चले जाते हैं। और जो गवर्नमेंट ग्रांट्स होती हैं यूजुअली वो हम देखते हैं कि छोट किसी ख़ास एक मखसूस सेक्टर को for a certain period of time उसको प्रमोट करने के लिए तो लोन्स वो दे रहे होते हैं।
और एट द एंड इस टेबल के हवाले से एक अहम बात ये होगी कि ये तो एक काइंड ऑफ सजेशन है, ठीक है ना।
ठीक हो गया,
इसमें अगेन ये बात इम्पॉर्टेंट रहेगी कि जो एंटरप्रेन्योर है, जो एक स्टार्टअप को लॉन्च करने जा रहा है, उसकी पर्सनल प्रेफरेंस क्या है या उसके लिए कन्वीनियंट क्या है।
ठीक, ठीक हो गया। कन्वीनियंट क्या है और हालात क्या बता रहे हैं कि वो किन एक ज़राए की तरफ ज़्यादा आसानी के साथ जा सकता है।
जी yes, so so this is just a suggestion, it's not some standard और रूल ऑफ थंब।
ठीक हो गया। ओके लर्नर्स, ये तो होगी सारी discussion about the personal funding, debt equity और क्रिएटिव सोर्सेज, और ख़ास तौर पे ये कि आपका किस तरह का बिजनेस किस तरह की फंडिंग को सूट कर सकता है। तो आसिफ से हम रिक्वेस्ट करेंगे आने वाली वीडियोस में कि वो आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और रेशियोज़ के बारे में भी सिखाएं। See you in the next video.